दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे कहना चाहता हूं कि 15 मिनट में आपसे बोलते हैं और ऐसा टाइम प्रेडिक्शन आपको कहीं देखने को नहीं मिल सकता कि गैप अप हो चुका है मार्केट। और उसके बाद मैंने आपको क्या बताया, नौ बज के दस मिनट पे देखिए मैंने कहा है 14 मिनट में Nifty Bank टच करेगा चालीस तीन सौ बीस। अब चालीस तीन सौ बीस आप ऐसे समझ लीजिए कि Nifty Bank जो ओपन हुआ था वो चालीस दो सौ इकतीस पे हुआ था और ये देखिएगा 320 आपको देखने को मिला है 2 मिनट में। फिर मैं आपको ये भी दिखाता हूं कि उसके बाद तीसरे मिनट में क्या हुआ है। तीसरे मिनट में देखिएगा 400 का लेवल टच हो रहा है। उसके बाद मुझे बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये टाइम प्रेडिक्शन आपको कहीं यूट्यूब चैनल पे देखने को मिलेगा। तो अगर आप ऑप्शन बाइंग से पैसा कमाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, जाके ज्वाइन करिए, फ्री चैनल है। साथ ही साथ सैटरडे संडे की कोई भी अपडेट मिस मत करिएगा, क्योंकि बाजार में पूरी तरीके से ट्रैप जोन आ चुका है, पूरी तरीके से ट्रैप जोन में है बाजार और बाजार देखिएगा कंफ्यूज करके काफी बड़ा गैप देगा। तो इसलिए कोई भी इंफॉर्मेशन मिस मत करिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सबसे तेज इंफॉर्मेशन पाना चाहते हैं, सबसे तेज। तो आपको मैं बताना चाहूंगा कि आज बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा आने वाला है, वो डेटा खराब आने वाला है। क्यों मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि उसका इंडिकेशन आ चुका है। सीएनबीसी पे जाके आप चेक करेंगे, यूरोपियन मार्केट देखिएगा इस तरीके से आज बिहेव नहीं कर रहे हैं और एक डेटा नहीं आना है, कई सारा अर्निंग डेटा, डेटा न्यूज, बहुत सारी चीजें आनी है। लेकिन मैं आपको पहले बताना चाहता हूं कि जो डेटा आएगा वो एक्चुअली में 20 नेशन से रिलेटेड आएगा। कितना? 20 नेशन से। और आपको पता है पूरा वेस्ट अगर प्रॉब्लम में आता है तो सीधा सीधा इंपैक्ट देखने को मिलेगा बॉन्ड मार्केट में। बॉन्ड मार्केट में इंपैक्ट देखने को मिलेगा, तो ये Nifty Bank पे भी आपको इसका फील होगा, देखेगा इसका जो हीट है वो फील होगा। और ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि देखिएगा यूरोपियन मार्केट अभी अपना डायरेक्शन क्लियर नहीं कर रहे। क्यों? क्योंकि पहले तो वहां पे उनको बताना पड़ेगा इन्फ्लेशन के बारे में, दूसरा बताना पड़ेगा बैंकों के बारे में, तीसरा बताना पड़ेगा रेट हाइक के बारे में। तो ये तीनों चीज़ों पे अभी सस्पेंस बना हुआ है, तीनों चीज़ों पे सस्पेंस बना हुआ है ऑलरेडी। और आपको पता है ये सस्पेंस धीरे धीरे जैसे जैसे क्लियर आउट होगा आपको यूरोपियन मार्केट पे डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको पता है कि यूरो एरिया का आज इन्फ्लेशन का डेटा आना है और अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे पूरी तरीके से मिक्स सेंटीमेंट देखने को मिले। US inflation print coming in the afternoon. और अगर आप देखेंगे तो इसके बाद ये जो पर्टिकुलर बहुत सारी चीज़ें अभी अमेरिका की तरफ से भी आनी है तो उसके बारे में तो मैं डिस्कस, डिस्कस करूंगा आगे के वीडियो में। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जर्मनी के फिगर आए थे, जर्मनी के इन्फ्लेशन के देखिएगा फिगर आए थे। और अगर आप देखेंगे तो फिगर क्या बता रहे हैं, जर्मनी On the Thursday put inflation at 7.8 percent. तो अगर आप देखेंगे 7.8 परसेंट का इन्फ्लेशन का डेटा जर्मनी में आया है। अब आपको पता है जर्मनी कोई भी हटके देश नहीं है, वेस्टर्न कंट्री से रिलेटेड ही देश है। और अगर आप देखेंगे ये डेटा अपने प्रीवियस मंथ से तो लो आया है, यानी कि प्रीवियस मंथ का जो था डेटा था वो इससे ज़्यादा था, लेकिन इस बार ये जर्मनी का डेटा कम होके आया है। लेकिन जो एस्टिमेट थे वो थे 7.5 के। कितने थे? 7.5 परसेंट के। आया कितना है? 7.8 परसेंट। इसका मतलब एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं आया है। बाजार ने बहुत ज़्यादा कंफर्ट की बात करी थी, लेकिन वो कंफर्ट देखने को नहीं मिला है। तो ये एक इंडिकेशन है कि जो एस्टिमेट यूरो एरिया के इन्फ्लेशन के लिए लगाए जा रहे हैं वो उससे बढ़कर ही आएगा, यानी कि जो भी एस्टिमेट किया गया है यूरो एरिया का इन्फ्लेशन उससे बढ़कर ही आएगा। और जब वो उससे बढ़कर आएगा तो बॉन्ड मार्केट तेज हो जाएगा, क्योंकि उसे पता है रेट हाइक होने वाला है, और फिर यूरोपियन मार्केट आपको गिरते हुए देखने को मिलेंगे। तो अगर आप देखेंगे European central bank policy maker have this week suggested more interest rate hike. अगर आप देखेंगे और भी रेट हाइक वो कह रहे हैं कि होंगे, क्योंकि वहां पे टाइमली करा जाता है, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन करा जाता है रेट हाइक। ऐसा नहीं होता कि हाँ एक शेड्यूल्ड है कि आप करेंगे आप करेंगे, नहीं, वो देखेंगे डेटा उसके बाद तुरंत एक्शन लेंगे। तो आपको पता है कि यहां पे थोड़ा सा स्लोअर पेस तो हो जाएगा, लेकिन इतना यूरो एरिया टॉलरेट करने के देखेगा कगार पे नहीं है, क्योंकि वहां की बैंकिंग सिस्टम ऑलरेडी अभी पैनिक में, ऑलरेडी पैनिक पे है। तो जर्मनी के फिगर ये बता रहे हैं कि पैनिक बढ़ने वाला है। कैसे, ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि 18 मिनट पहले यूरोजोन इन्फ्लेशन देखिएगा, जो डेटा आएगा वो बहुत ही मायने रखेगा, और इस पर्टिकुलर डेटा में ये एक्सपेक्टेशन की जा रही है काफी ज्यादा ये डेटा कम होके आएगा, यानी कि जो डेटा आएगा वो काफी ज्यादा कम होके आएगा। इवन ये बताया जा रहा है कि ये डेटा जो होगा, यूरोजोन का जो इन्फ्लेशन का डेटा होगा वो देखिएगा 7.1 परसेंट तक आ सकता है। कितना? 7.1 परसेंट तक ये एक्सपेक्टेड है, और कितना है 8.5 परसेंट। तो अब आप समझ लीजिए कि यूरोजोन बना कैसे, 20 नेशंस को मिला के। आप 20 नेशंस के अलग-अलग जो, जो डेटा आ रहा है, जो अलग-अलग इन्फ्लेशन का डेटा आ रहा है, वो तो 7.5 परसेंट से अभी ऊपर ही आ रहा है। तो जब ये कंबाइंड होगा, जब इनका एवरेज निकाला जाएगा यूरोजोन के इन्फ्लेशन में, तो आप बताइए क्या ये 7.1 परसेंट आएगा? तो आप कहेंगे नो। तो यानी कि मार्केट के एक्सपेक्टेशन से डेटा क्या आएगा, ऊपर आएगा। जब मार्केट के डेटा देखिएगा एक्सपेक्टेशन से ऊपर आएगा तो मार्केट उसको देखिएगा पचा नहीं पाएगा, और तुरंत ईसीबी क्या करेगा, यूरोपियन सेंट्रल बैंक क्या करेगा, रेट हाइक करेगा, और तुरंत आपको बॉन्ड मार्केट तेज होता हुआ देखने को मिलेगा, जिससे बाजार में नेक्स्ट वीक गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि ये डेटा आज आना है और एक दो डेटा नहीं आना है, डेटा आना है दो तीन, काफी ज्यादा देखिएगा इंपॉर्टेंट डेटा आज आने हैं। तो इसलिए मैं फिर से कहूंगा कि ट्रैप पे मत आइए, बीटीएसटी होल्डिंग मत करिए। आपको केवल एक ही काम करना है, डे टू डे स्ट्रैटेजी बना के अपना प्रॉफिट लेके एग्जिट करिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.